Gyan Sudha-Success Sathi platform में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आइए आज हम करते हैं NET JRF केमिस्ट्री के एमसीक्यूज स्पेक्ट्रोस्कोपी से संबंधित। नेट के जो क्वेश्चंस आते हैं एमसीक्यूज स्पेक्ट्रोस्कोपी में या दूसरे टॉपिक में, उनसे मिलते जुलते क्वेश्चंस जैम में भी आते हैं। जैम के बारे में आपको पता ही होगा, आईआईटी जैसे प्रतिष्ठित संस्थानों में अगर आपको एमएससी करनी है तो जैम का एग्जामिनेशन आपको क्लियर करना होता है। तो आइए इससे पहले कि हम पहला क्वेश्चन आज का सॉल्व करते हैं, थर्टीन सी एन एम आर के डी ई पी टी के बारे में कुछ बातें जान लें। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, कई बार बताया है कि स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक के बारे में डिटेल्स नॉलेज जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ टिप्स के सहायता से आप क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आइए आज हम जानते हैं डी ई पी टी के बारे में कुछ जानकारियाँ थर्टीन सी एन एम आर के लिए। तो अगर D E P T forty five degree है, all protonated carbon show peaks, यानी सभी जो प्रोटोनेटेड कार्बन जैसे C H, C H two, C H three इस तरह के जो कार्बन होते हैं सभी D E P T forty five में कोई ना कोई पीक प्रदर्शित करेंगे। डी ई पी टी जो 90 डिग्री का होता है उसमें केवल सी एच कार्बन यानी सी एच टू और सी एच थ्री नहीं, केवल सी एच कार्बन जो है वो पीक प्रदर्शित करते हैं। और D E P T one thirty five degree में ये सभी यानी C H, C H two, C H three सभी पीक प्रदर्शित करते हैं, परंतु जो सी एच टू होता है वो नेगेटिव पीक, नेगेटिव पीक से मतलब है अगर ये बेसलाइन है तो पीक इसके उल्टी दिशा में नीचे की ओर होगी, और C H and C H three give positive peaks यानी सी एच और सी एच थ्री जो हैं वो ऊपर के ओर पॉजिटिव पीक्स इनको कहा जाता है। ये सी एच और सी एच थ्री ये पीक प्रदर्शित करते हैं। अगर आपको याद रखना हो तो आप इसमें से इस तरह से याद रख सकते सकते हैं कि सी एच टू जो है वो नेगेटिव देगा, बचा सी एच और सी एच थ्री वो पॉजिटिव देंगे अपने आप। दोनों चीज़ों को आप इकट्ठे याद करेंगे तो एग्जामिनेशन में कंफ्यूज हो जाएंगे। 45 में सभी प्रोटो सभी प्रोटोनेटेड कार्बन आपको ये ध्यान रखना है। नाइन्टी पे सिर्फ सी एच और वन थर्टी फाइव पे सी एच टू नेगेटिव। तो इतना सा अगर आप ध्यान रख लें तो आप क्वेश्चंस को आसानी से कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे है, thirteen C N M R D E P T का डेटा दिया हुआ है, वो भी वन थर्टी फाइव डिग्री का डेटा दिया हुआ है, और इन्होंने जो हमको डेटा दिया है कि नेगेटिव पीक्स एट, देखिए नेगेटिव पीक कहाँ कहाँ पर है, एक, दो, तीन और चार। सबसे पहले जो अपने को काम करना होता है एन एम आर जब हम सॉल्व करते हैं कि पीक्स की संख्या, तो नेगेटिव पीक्स जो हैं, नेगेटिव पीक्स जो है वो चार हैं और पॉजिटिव पीक जो है वो एक है। तो हमें वो इनमें से ऑप्शन में से स्ट्रक्चर ढूंढना पड़ेगा जिसमें चार नेगेटिव पीक और एक पॉजिटिव पीक हों। पॉजिटिव पीक और नेगेटिव पीक का मतलब हमने अभी देख लिया था। नेगेटिव पीक यानी सी एच टू हो और पॉजिटिव पीक यानी सी एच और सी एच थ्री हो। तो इन स्ट्रक्चर को हम देख लेते हैं। सी एच टू की संख्या देखते हैं आ, कितनी है, C H two, C H two, C H two, C H two, यानी चार नेगेटिव पीक्स हैं और ये एक सी एच है तो ये एक पॉजिटिव पीक है। तो देखिए जो पहला हमने ऑप्शन किया वही आंसर के साथ मैच कर गया है। आ, हमें ये शक हो सकता है कि जो यहाँ डेल वैल्यूज़ दिए हुए हैं उससे ये मिलता जुलता ही कोई और भी आ, इस तरह से माइनस वन और प्लस माइनस फोर और प्लस वन वाला कोई ऑप्शन है कि नहीं, तो दूसरे को भी देख लेते हैं। ये सेकेंड ऑप्शन है, इसमें हम ढूंढते हैं सी एच टू कितने हैं, वन टू, तो दो सी एच टू हैं इसके अंदर, यानी दो नेगेटिव पीक्स होंगे। तो आगे अपने को देखना ही नहीं क्योंकि चार नेगेटिव पीक्स की ज़रूरत थी। इसको देख लेते हैं, इसमें नेगेटिव पीक्स कितनी है, एक और दो और तीन, क्योंकि ये भी सी एच टू है तो इसमें तीन नेगेटिव पीक्स हैं। आगे देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें चाहिए चार नेगेटिव पीक्स, इसके पास हैं दो, तो ये कैंसिल, ये कैंसिल, अब तक यही सही बैठ रहा है। इसमें ढूंढ लेते हैं नेगेटिव पीक्स कितने हैं। नेगेटिव पीक्स में एक सी एच टू, दो सी एच टू, ये तीन सी एच टू, तो यहाँ पर माइनस थ्री, तीन सी एच टू है, तो ये भी हमारे ऑप्शन में नहीं बैठता है। आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से हम अपने आंसर तक पहुँच गए हैं और हमको इन वैल्यूज़ के बारे में को याद रखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, उनको याद करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और हमने आसानी से इसको सॉल्व कर दिया सिर्फ संख्या गिन के कि नेगेटिव पीक्स सी एच टू के यहाँ पर कितने हैं या C H C H three यहाँ पर कितने हैं। तो इस तरह से हमने इस आंसर को बहुत इजीली सॉल्व कर लिया। लेकिन फिर भी एक बार इसकी डिटेल्स जो हैं उस स्क्रीन पे देख लेते हैं। ये स्ट्रक्चर्स बनाए हुए जो करेक्ट ऑप्शन का था और उसके जो डेल वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए दिए हुए हैं। आपको मालूम है कि इन डेल वैल्यूज़ का एक चार्ट होता है और चार्ट से ये संख्याएं ली गई हैं। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व हमने किया है। यहाँ देखिए सेकंड जो था उसमें तीन नेगेटिव और सॉरी तीन पॉजिटिव और टू नेगेटिव पीक्स थे, तो जो हमारा ऑप्शन नहीं था। इसी तरह से यहाँ टू पॉजिटिव और थ्री नेगेटिव थे, जो भी हमारे ऑप्शन से मैच नहीं कर रहा था। यहाँ वन पॉजिटिव और थ्री नेगेटिव था इस स्ट्रक्चर के लिए, जो कि ऑप्शन से मैच नहीं कर रहा था। और हमने बड़ी आसानी से इस क्वेश्चन को किया है बिना डिटेल डीईपीटी के जाने हुए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे जो है वो हमें यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं किस चीज़ के लिए कि कौन सा इनमें से करेक्ट कंपाउंड है जो इस डेटा को मैच करता है। आईआर के लिए दिया हुआ है सिक्सटीन नाइन्टी। सिक्सटीन नाइन्टी देखते ही सबसे पहली बात जो हमारे दिमाग में आनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट सिग्नल है, इंपॉर्टेंट पीक है, इंपॉर्टेंट नंबर है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। कीटोन जो है यहाँ पर 1690 में देते हैं। तो सबसे पहला काम हमें इन चारों ऑप्शन में से कीटोन ढूंढना है। कीटोन के अलावा जो है ऑक्सीजन उसको अपने को डिलीट कर, उसको हमें नेगेट करना है। तो हम ये देखते हैं कि ये एस्टर है तो ये हमारा ऑप्शन नहीं होगा। This is also ester, तो हमारा ये ऑप्शन नहीं होगा, यानी हमारा आंसर इन वन और ऑप्शन नंबर थ्री से होता है। नेक्स्ट हमारा ध्यान जाता है वन एच एन एम आर में। वन एच एन एम आर में हम हमारे पास जो ऑप्शन है ये है पैरा सब्सटीट्यूटेड कंपाउंड, ये है meta substituted compound. Para substituted compound की खासियत ये होती है, इससे पहले वाले जो वीडियो है उनमें भी मैंने आपको बताया है कि पैरा सब्सटीट्यूटेड कंपाउंड्स जो होते हैं वो डबलेट और डबलेट, दो डबलेट्स ये प्रदर्शित करते हैं। कैसे पहचान करें उन दोनों डबलेट के कपलिंग कांस्टेंट की या युग्मन जो स्थिरांक है उसका जो मान या उसकी जो वैल्यू है वो सेम होनी चाहिए। सो let us सी, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 6.9 और 7.8 यानी एरोमेटिक प्रोटॉन्स की बात कर रहे हैं, ये भी डबलेट है और ये भी डबलेट है। तो ये डबलेट ऑफ डबलेट की बात कर रहे हैं और और आगे अपने को अगर डाउट हो तो कपलिंग कांस्टेंट का वैल्यू देखते हैं, J is equal to eight और यहाँ पर भी देखते हैं J is equal to eight, यानी ये एक ही संकेत की बात कर रहे हैं और डबलेट ऑफ डबलेट है, जिससे ये कंफर्म होता है कि ये पैरा सब्सटीट्यूटेड कंपाउंड के डेटा हैं। तो ये तो मेटा है तो हमने इसको कैंसिल किया, हमने आगे कुछ देखा ही नहीं, उससे पहले ही हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आ, लेकिन क्योंकि आ, हम एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं, थोड़ी सी और इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। दो वैल्यूज़ याद रखते हैं, 2.5 और यहाँ पर एक है 3.8। देखिए 2.5 और 3.8 जो है वो तीनों दोनों जो है 3H के लिए हैं और दोनों के दोनों सिंगलेट हैं। तो ये जो सिक्सटीन नाइन्टी का जो वैल्यू था वो सी डबल बॉन्ड ओ के लिए था और यहाँ पर 2.5 और 3.8, ये 3.8 यानी ज़्यादा डीशील्डेड प्रोटॉन्स की बात कर रहे हैं। ज़्यादा डीशील्डेड इसलिए है क्योंकि डायरेक्टली ऑक्सीजन जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है उससे ये जुड़े हुए हैं। ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन्स अपनी ओर खींच लेता है क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव है और ये डीशील्डेड हो जाता है और डीशील्डेड होते ही डेल की वैल्यू हाई हो जाती है, तो 3.8 इसके लिए होगा। और यहाँ जो ये सी एच थ्री प्रोटॉन्स हैं तीन, वो इसके एनाइसोट्रॉपिक इफेक्ट की वजह से, क्योंकि यहाँ पर ये कार्बन है तो यहाँ इलेक्ट्रोनेगेटिव जो ग्रुप एटम जो है वो कार्बन से डायरेक्टली बॉन्डेड नहीं है, लेकिन ये भी इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह है और इसके एनाइसोट्रॉपिक इफेक्ट की वजह से इसकी भी डीशील्डिंग होगी, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं होगी जितनी कि इस केस में हुई थी। तो ये इसका जो डेल का वैल्यू आएगा वो 2.5 आएगा और 3.8 इस वाले मिथाइल ग्रुप के प्रोटॉन्स के लिए होगा।
इसके अलावा क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ पर आप देख सकते हैं सी डबल बॉन्ड ओ है और ये इलेक्ट्रॉन्स जो है इलेक्ट्रॉन्स खींचता है अपनी ओर, ये इलेक्ट्रॉन्स अपनी ओर खींचता है और ये कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड है इसके साथ। और यहाँ अगर हम देखें कि ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है और ये रिंग में इलेक्ट्रॉन्स देता है, तो आप देख सकते हैं कि ये जो है इलेक्ट्रॉन्स खींच रहा है, यानी ये डी शील्डिंग कर रहा है और ये शील्डिंग कर रहा है। तो डी शील्डिंग में डेल की वैल्यू होती है हाई, तो यहाँ जो होगा ये दोनों प्रोटॉन्स जो हैं वो 7.8 में आएंगे और ये दोनों प्रोटॉन्स जो हैं वो 6.9 में आएंगे। ये इसकी पूरी डिटेल्ड स्टडी थी जिसकी अभी फ़िलहाल हमें ज़रूरत नहीं थी एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए, लेकिन क्योंकि हम कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं जैम और नेट दोनों की, इसलिए हमें जानकारी होना ज़रूरी है। यहाँ स्क्रीन पे आपको कुछ और इन्फॉर्मेशंस दी हुई हैं। देखिए ये कीटोन की वैल्यू थी और एस्टर के लिए एस्टर के लिए 170 डेल पे आ रहा है 13 सी और ये आ रहा है 197। ये डेटा अपने पास दिया हुआ था और इसलिए ये जो डेटा है वो कीटोन को सपोर्ट करता है, जैसे कि I R. और इसके और इसके डेल वैल्यूज़ के बारे में हमने और इनके डेल वैल्यूज़ के बारे में चर्चा हमने इससे पहले कर ही ली थी। इससे पहले कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करें, आइए जान लेते हैं सॉल्वेंट इफेक्ट के बारे में कुछ बातें। सॉल्वेंट इफेक्ट के बारे में कुछ बातें। दो ट्रांजिशंस हमारे स्क्रीन पे हैं, एन से लेके पाई एस्ट्रिस्क और ये है पाई से लेके pi asterisk transition, non bonding to pi anti bonding और pi bonding to pi anti bonding transition या संक्रमण हमने हम स्क्रीन पे देख रहे हैं। दो <coughs> एक्सक्यूज मी दो अलग अलग कंडीशंस में, एक तो नॉन पोलर और एक पोलर सॉल्वेंट, अध्रुवीय और ध्रुवीय विलायकों में क्या हाल होता है इनका वो देख लेते हैं हम कि यूवी स्पेक्ट्रम में आप देख सकते हैं कि नॉन पोलर में अगर ये दूरी है एनर्जी की, तो पोलर सॉल्वेंट आते ही जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका स्थायित्व अधिक बढ़ जाता है। पाई एंटी बॉन्डिंग का भी स्थायित्व बढ़ता है, लेकिन नॉन बॉन्डिंग की तुलना में स्थायित्व ये ज़्यादा बढ़ा, स्थायित्व इसकी एनर्जी कम घटती है, यानी स्थायित्व कम प्राप्त होता है, जिसकी वजह से पोलर सॉल्वेंट ध्रुवीय विलायक में एन से लेके पाई एस्ट्रिस्क ट्रांजिशन की ऊर्जा या एनर्जी बढ़ जाती है। ये ज़्यादा वैल्यू है, ये कम वैल्यू है। और जैसे ही एनर्जी हाई होती है तो फ्रीक्वेंसी हाई होगी, ये हमें मालूम है, और लैम्डा का मान कम हो जाएगा, और जिसको कहते हैं हम रेड शिफ्ट या बैथोक्रोमिक शिफ्ट, यानी एन से लेके पाई एस्ट्रिस्क में, सॉरी मैं उल्टा बोल गई हूँ, लैम्डा की वैल्यू घट जाती है, यानी इसको कहते हैं ब्लू शिफ्ट और इसको कहते हैं हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट। मैं इसको लिख ही देती हूँ ताकि कंफ्यूजन नहीं रहे। तो दोबारा इसको एक बार कर लेते हैं कि एनर्जी का मान हाई हो गया, फ्रीक्वेंसी का मान उसके साथ ही हाई होता है, लैम्डा का मान जो है घट जाता है, जिसको हम कहते हैं लैम्डा घट गया, जिसको कहते हैं हमें, हम कहते हैं ब्लू शिफ्ट और इसको कहते हैं हम हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट। ठीक उसके उल्टा, ठीक उसके उल्टा जो हम यहाँ देख सकते हैं कि अगर हमने पोलर सॉल्वेंट लिया तो पाई के कंपैरिजन में, ये पाई था, पाई के कंपैरिजन में पाई एंटीबॉन्डिंग का स्थायित्व ज़्यादा हो जाता है और जिस वजह से ये जो एनर्जी का डिफरेंस है नॉन पोलर के तुलना में पोलर में ये एनर्जी का डिफरेंस, ऊर्जा का अंतर कम हो जाता है। अगर ऊर्जा का अंतर, ऊर्जा अगर एनर्जी अगर कम हो गई तो फ्रीक्वेंसी भी कम हो जाएगी और लैम्डा जो है वो बढ़ जाएगी। लैम्डा जब बढ़ जाता है तो इस तरह के शिफ्ट को कि पहले एनर्जी ज़्यादा थी, अब एनर्जी कम हो गई, तो जो पीक या सिग्नल आता है वो भी अपनी जगह से अलग-अलग सॉल्वेंट में, पोलर, नॉन पोलर और पोलर सॉल्वेंट में उसकी स्थिति या उसका पोजीशन अलग-अलग हो जाता है, तो इसलिए उसको शिफ्ट कहते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि लैम्डा बढ़ गया तो इसको कहते हैं रेड शिफ्ट या इसको कहते हैं हाइपर क्रोमिक शिफ्ट। तो ये बातों को हम ध्यान में रख लेते हैं। इतना पूरा अगर हम याद रखें तो हम एग्जामिनेशन में भूल सकते हैं। हम इतना सिर्फ याद रख लेते हैं कि एन से पाई एस्ट्रिस्क ट्रांजिशन में पोलर सॉल्वेंट में हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट होता है। एन से पाई एस्ट्रिस्क ट्रांजिशन में पोलर सॉल्वेंट में हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट होता है और इसका जस्ट उल्टा पाई से पाई एस्ट्रिस्क ट्रांजिशन में पोलर सॉल्वेंट में हाइपरक्रोमिक या रेड शिफ्ट होता है। तो इतने को याद नहीं रखना है, इसको याद रखें, इसका जस्ट उल्टा यहाँ पर है। या अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप रेड शिफ्ट को याद रखें कि पाई से पाई एस्ट्रिस्क जाने में पोलर सॉल्वेंट में रेड शिफ्ट या हाइपरक्रोमिक शिफ्ट होता है। तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए आइए करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व। यहाँ दिया हुआ है in the UV visible absorption spectrum of an alpha beta unsaturated carbonyl compound की यूवी विजिबल एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम दिया uh, हुआ है हमें अल्फा बीटा असंतृप्त कार्बोनाइल यौगिक के लिए, और उन्होंने पूछा है कि सॉल्वेंट की पोलरता, ध्रुवता अगर हमने बढ़ा दी सॉल्वेंट की पोलैरिटी बढ़ा दी, यानी नॉन पोलर से पोलर कर दिया, तो फिर क्या होगा। हमने अभी अभी देखा था कि एन से पाई एस्ट्रिक एस्ट्रिस्क जो ट्रांजिशन है वो हिप्सोक्रोमिक हो जाते हैं और पाई से पाई एस्ट्रिस्क बैथोक्रोमिक हो जाते हैं। अभी हमने अपने डायग्राम में इससे पहले वाले स्लाइड में देखा था, तो ये करेक्ट ऑप्शन है। बाकी ये जो ऑप्शंस हैं वो गलत हैं, आप चाहें तो इनको पढ़ के देख लीजिए। N to pi asterisk undergo bathochromic जो कि गलत है, और ये हिप्सोक्रोमिक है, आ, ये, ये गलत है। ये ना यहाँ इन्होंने एन टू पाई और पाई टू पाई दोनों के लिए बैथोक्रोमिक बोला है, वो भी गलत है, और दोनों के लिए हिप्सोक्रोमिक बोला है, वो भी गलत है। तो करेक्ट आंसर यही है कि एन से pi asterisk transition polar solvent में हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट दिखाते हैं। ये this was the correct answer, जो कि बहुत आसान था। इससे पहले कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करें, एक नज़र देख लेते हैं कि I R frequency में जो एमाइड की स्ट्रेचिंग है सी डबल बॉन्ड ओ की सिक्सटीन हंड्रेड रेंज में है, सत्रह सौ के नीचे है। यहाँ आप देख सकते हैं एन एच जो है वो three thousand three hundred, three thousand one hundred के आसपास है, ये भी तीन हज़ार तीन सौ के आसपास है, ये भी सोलह सौ पंद्रह सौ के बीच में है। और ये जो है जो लैक्टोन्स हैं, साइक्लिक एस्टर्स आप जिसे कह सकते हैं, तेरह सौ से हज़ार के बीच में है। आप ये याद रखिए कि यहाँ दो हज़ार की रेंज में बाईस सौ या टू थाउजेंड और टू थाउजेंड टू हंड्रेड की रेंज में कोई भी एब्जॉर्प्शन जो साइक्लिक एस्टर्स या लैक्टोन्स या एमाइड की नहीं है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। इसमें देखिए एस्टर्स का दिया हुआ है। जो एस्टर्स का भी आप देखें कि कोई भी 2000 के आसपास का रेंज का यहाँ एब्जॉर्प्शन नहीं है, चाहे अल्फ़ा बीटा अनसैचुरेटेड एस्टर हो, तो इसमें भी वो 2000 वाली रेंज इसके अंदर नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास कुछ और क्रियात्मक समूह हैं और इसमें हमें जो याद रखना है वो डायज़ो और एजाइड की बात याद रखनी है। ये देखिए, ये है 2000 सेंटीमीटर इनवर्स, ये है 2200, ये 2200 के लिए है, ये 2200 के लिए है, ये वाला ये 2200 के लिए है, 2200 के लिए है, ये 2000 की लाइन है ये दोनों। और आप देख सकते हैं जो डायज़ो है वो और इसके बीच का जो है वो 2100 का रेंज है इस जगह पे। तो ये डायज़ो का जो है 2100 को टचिंग या उससे नीचे एब्जॉर्प्शन है। और जब हम एजाइड का देख रहे हैं, उसका देख रहे हैं कि 2150 के आसपास इसकी एब्जॉर्प्शन है। तो ये अपने को याद रखनी है कि 2150 के आसपास जो है एजाइड का है, ये N double bond N double bond N, इसमें प्लस और माइनस चार्जेस मिडल और साइड के कॉर्नर के नाइट्रोजन के ऊपर है, और डायजो का जो है वो 2150 से नीचे है। इस बात को ध्यान में रखते हुए हम अपना करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमको चार ऑप्शंस दिए हुए हैं और इन्होंने पूछा है कि I R band at 2150 centimetre. देखिए, आमतौर पे जो हमने अभी एजाइड और जो डायजो कंपाउंड के लिए हमने जो एब्जॉर्प्शन रेंज देखी है वो आम तौर पे बुक्स में इसके लिए अलग से बोला नहीं जाता, लेकिन कॉम्पिटिटिव के लिए जो है ये इम्पोर्टेंट हैं। तो हम देख लेते हैं कि डायजो है तो ये आंसर नहीं है, इससे मैच नहीं करता, एस्टर मैच नहीं करता, एमाइड मैच नहीं करता, हमारा मैच करता है सिर्फ एजाइड, क्योंकि उसमें ट्रिपल बॉन्ड इस तरह से होता है और जिसका एब्जॉर्प्शन आईआर पे 2150 सेंटीमीटर पर आता है। तो ये एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन था जिसके लिए हमें रेंज का अंदाज़ा होना ज़रूरी था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे जो है वो वन एच एन एम आर से संबंधित है और हमें दिया गया है मिर्टिनल, और ये जो दो मिथाइल ग्रुप्स हैं इनके केमिकल शिफ्ट के वैल्यूज़ के बारे में इन्होंने हमें पूछा है कि इनमें से इसका वैल्यू, इनके मिथाइल ग्रुप के जो एब्जॉर्प्शंस होंगे या केमिकल शिफ्ट्स होंगे वो इन चारों में से कौन से होंगे। देखिए, इसके लिए क्योंकि इस तरह से देख देखने से भी हमें थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो जाता है और यूँ देखें तो भी और बढ़िया अंदाज़ा होगा। मान लीजिए आपने इसका स्ट्रक्चर यूँ ही रहने दिया तो भी आप देख सकते हैं कि ये जो सी एच थ्री है वो डबल बॉन्ड के करीब है और ये सिंगल बॉन्ड ज़रूर है, लेकिन फ्री रोटेशन सिंगल बॉन्ड के चारों तरफ इसमें पॉसिबल नहीं है क्योंकि इस तरह से ब्रिज्ड कंपाउंड है ये। तो इसमें जो है ऐसा कभी नहीं हो सकता कि घूम के ये सी एच थ्री इधर आ जाए और घूम के वो वाला सी एच थ्री रोटेट होके वहाँ चला जाए, क्योंकि रोटेशन, फ्री रोटेशन यहाँ संभव नहीं है, क्योंकि ये और ये जो ब्रिज एंड है यहाँ जुड़े हुए हैं और इसके रोटेशन होते ही दोनों बॉन्ड टूट जाएंगे। उसका मतलब ये दोनों सी एच थ्री जो है वो इक्विवेलेंट या एक समान नहीं है। एक सी एच थ्री जो है वो डबल बॉन्ड की ओर झुका हुआ है। डबल बॉन्ड में होते हैं पाई इलेक्ट्रॉन्स। पाई बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड या बाह्य मैग्नेटिक फील्ड, बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में इसके डायमैग्नेटिक करंट्स जो रिंग कर इसके करंट्स होते हैं, फील्ड इफेक्ट इसका अपना होता है और जिसकी वजह से इसके जो इन इलेक्ट्रॉन्स का जो असर होगा वो इसके ऊपर पड़ेगा। यहाँ पर इस तरह से कोई भी पाई इलेक्ट्रॉन इस वाले मिथाइल ग्रुप के लिए नहीं है और इस वजह से जैसे ये है, इन इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा ये ज़्यादा डी शील्डेड होगा और यहाँ पर जो है ये सॉरी ये इनके पास है तो ये शील्डेड होगा, परिरक्षित होगा, जबकि इस वाले मिथाइल ग्रुप के लिए यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन्स ऐसे नहीं हैं जो इसको परिरक्षित बाह्य मैग्नेटिक फील्ड से करें। तो ये शील्डेड प्रोटॉन्स हैं due to these pi electrons जो कि इसके प्रॉक्सिमिटी में इसके पास हैं। यहाँ कोई पाई इलेक्ट्रॉन्स नहीं है जो इसको परिरक्षित या शील्डेड करें। हमें मालूम है जैसे ही शील्डिंग होती है, यहाँ देख लेते हैं, जैसे ही शील्डिंग होती है तो डेल का वैल्यू कम हो जाता है और हमें मालूम है कि डी शील्डिंग जैसे ही होती है तो डेल का मान जो है वो डेल का मान जो है वो डी शील्डिंग के साथ हाई हो जाता है। तो अगर हमने ये स्ट्रक्चर ना भी बनाया तो भी चलेगा, बना दिया तो ज़्यादा बेहतर है। तो ये जो है ये अपना शील्डेड प्रोटॉन है क्योंकि ये पाई इलेक्ट्रॉन्स के पास है, ये डी शील्डेड है, शील्डेड है तो इसका डेल का वैल्यू होगा कम और डी शील्डेड है तो डेल का वैल्यू होगा ज़्यादा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि यहाँ इन्होंने दिया है 1.35 और 1 पॉइंट और 5.0, 5.0 जो है वो बहुत हाई वैल्यू है, वो सी एच थ्री प्रोटॉन्स के लिए नहीं हो सकती है। सी एच थ्री प्रोटॉन जो है वो ज़ीरो पॉइंट नाइन या वन के आसपास, वन डेल के आसपास सिग्नल देते हैं, तो फाइव के आसपास ही सिग्नल नहीं देंगे, उनमें शील्डिंग या डी शील्डिंग हो सकती है। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ जो हमारे पास ऑप्शंस हैं कि ये फाइव वाला वो तो कैंसिल हो गया क्योंकि इतनी ज़्यादा इसमें डी शील्डिंग नहीं है। और यहाँ आप देखें कि दोनों को छः के छः एक जैसे वन पॉइंट टू टू पे बताया गया है, छः प्रोटॉन्स एक जैसे नहीं है क्योंकि दोनों मिथाइल ग्रुप्स एक दूसरे से डिफरेंट है। यहाँ पे भी छः प्रोटॉन्स ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो पे सिंगलेट दिखाया गया है, जबकि ये दोनों जो प्रोटॉन्स मिथाइल ग्रुप्स हैं वो एक दूसरे के समान नहीं हैं। तो ये ऑप्शन भी कैंसिल, ये ऑप्शन भी कैंसिल, इसकी वजह से नंबर वन भी कैंसिल बचता है ये number two, that is the correct option. इसमें हायर वैल्यू वहाँ होगी जो जो शील्डेड नहीं होगा वो है ये, जैसे कि आपने देखा ये वाला यही है ये। और जो शील्डेड प्रोटॉन होगा, जो शील्डेड प्रोटॉन होगा ये ये जो कि पाई के पास है, उसकी वैल्यू होगी कम, that is zero point seven four. So this is the correct answer, जो कि आसानी से हम इसको डिराइव कर सकते थे। So thank you for being with me.